हेलो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको बताऊंगा ग्रेव श्टोन डोजी पैटन के बारे में एक ग्रेव श्रौन डोजी पैटन होता क्या है चले दोस्तों आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने open or close almost same पर थोड़ा सा difference हो सकता है पर almost same पर होते हैं open or close और जो low है वो भी इसके same पर होता है और high एक top पर होता है एक higher shadow होता है difference low और high का लंबा साही हो देखो गया वो बनता है तो यह बीरिस्ट handle stick होती है यह अक्सर टॉप पर आपने जाती है जब अप्टेंड जाल रहा है वहां के पर यह पासवाइब आपको आगे देखते हैं कहां पर पाई जाएगी वहां सबको पता लेगा यह कहां पर मिलती है तो यह क्या बताती है हमें ट्रेंट रिवर्सल बताते है जैसे कि अब चल रहा है वहां पे एकडम डोजी आ गया आगे किसके सपोर्ट में एक दो और बियरिस का इंडल आकर तो यह बताएगी कि हाँ यह अब स्टॉक प्राइस क्या गरने वाला है तो दोस्तों चलिए आगे देखते हैं इसका एक्जा पॉइंट पर फिर एक आया यह कांफॉर्मेशन के लिए विरिस कैंडल तो देखे दोस्तों यहां से प्राइस एक दम नीचे गिरा यह हमें बताती है ट्रेंड का रिवर्सल आ गया नीचे गिरने वाला है इसको कहता है ग्रेव स्टोन डोजी जैसे कि नाम ही आपको बता ग्रेव स्टोन ग्रेव का होता है दोस्तों ग्रेव होता है हमारा विए बिल्कुल यह क्या कहते है इसको हम जहां पर समसान लाट में जो ग्रेव कबर का पत्थर इस तरीके से में गिरने वाला है कबर का पत्थर इस तरीके ग्रेव स्टोन डोजी पैटन कहते है दोस्तों यह पैटर्न हमको क्या बताता है ट्रेंड रिवर्सल बताता है चड़ता हुआ ट्रेंड था अब गिरेगा अब गिरेगा ग्रेवस्टों डोजी आगया अब तो गिर नहीं है चलिए भी है प्रॉफिट बुक कर लेते हैं या फिर अपना जितना जितना कमा लिया है उसको अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो शेर कीजिए लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए माभी आपके लिए और अच्छे अच्छे ऐसी कैंडल स्टिक पैटर्स की डिटेल लेकर आता रहूंगा थैंक्यू